आज पालक की ऐसी शानदार रेसिपी बनाने जा रही हूँ, जो खाने में भी बहुत ही टेस्टी है और बनाने में भी बहुत ही आसान है। पाँच से सात मिनट में बन जाती है। आप इसे लंच, डिनर आप किसी भी समय बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए, hello friends, yummy food and recipes में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो इसके लिए मैंने ली है एक कटोरी मूंग की दाल। एक छोटी कटोरी मूंग की दाल को मैंने पहले पानी से अच्छे से भिगो लिया है और 10 मिनट के लिए भिगो कर छोड़ दिया था। और इसे अच्छे से मैंने धो करके वॉश कर लिया और फिर इसी पानी में इसको साफ़ पानी में डालकर छोड़ दिया। और पालक को भी मैंने धोकर मोटा मोटा काट लिया, खूब बारीक नहीं काटा है, बस उसकी डंठल तोड़ करके बस मोटा मोटा काट करके रख लिया है। और साथ में मैंने ले लिया है एक टमाटर और एक प्याज, इन दोनों को भी बस चॉप कर लिया है। तो अब हम आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक हरी मिर्च भी ले ली है। तो देखिए, सबसे पहले मैंने कुकर को गैस पर चढ़ा दिया है। कुकर जब गर्म हो जाए तो उसके बाद फिर हम उसमें डालेंगे एक चम्मच सरसों का तेल। बस कुकर गर्म होने की देर है, उसके बाद शुरू करते हैं। तो ये मैंने डाल दिया इसमें एक चम्मच सरसों का तेल। तेल गर्म होते ही जब तेल खूब अच्छे से गर्म हो जाए तभी हम इसमें डालेंगे और आगे का मसाला, क्योंकि तेल कच्चा रह जाएगा तो फिर उसकी स्मेल हो जाएगी। तो मैंने इसमें डाल दिया है जीरा, आधे चम्मच के लगभग जीरा का यूज़ किया है। जीरा बहुत ही अच्छा होता है हेल्थ के लिए भी। और साथ में वो हरी मिर्च जो मैंने ली थी ना, उसे बारीक काट लिया है, काट कर उसमें डाल दिया था और साथ में डाल दिया प्याज कटा हुआ। अब इन दोनों को एक मिनट के लिए सिर्फ भूनेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है, बस एक मिनट के लिए हम इसे भून लेंगे। देखिए थोड़े से ट्रांसलूसेंट हो गए हैं। तो अब मैं इस समय डाल देती हूँ इसमें टमाटर। जो टमाटर हमने काट कर रखा था वो टमाटर मैंने इसमें डाल दिया। टमाटर को भी बस लंबा लंबा काट लिया था। अब इन दोनों को डाल करके खूब अच्छे से हम एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे, ताकि टमाटर का जो पानी है प्याज में अच्छे से मिक्स हो जाए और उन दोनों का अच्छा सा फ्लेवर आए। तो बस इतना ही हमें भूनना है। और इसके बाद मैं डाल दूँगी पालक। जो पालक मैंने काट कर रखा था उसे धो करके वॉश कर लिया था। और ये देखिए पालक अभी भी मोटा ही है, पालक को मैंने बारीक नहीं किया है, बस मोटा मोटा पालक काट के इसमें डाल दिया है। और अब हम इन सब चीज़ों को बहुत अच्छे से मिला देंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए। और पालक भी जैसे ही हम डालेंगे ना, कुकर में डालते ही गर्माहट से वो तुरंत डाउन होने लग जाएगा, वो नीचे की ओर चला जाएगा, पीछे चिपक जाएगा वो। ये देखिए पालक कैसे चिपक गया है उन दोनों में। और अब मैंने जो दाल भिगो कर रखी थी उसका पानी निकाल करके सिर्फ दाल को इसमें डाल दिया है। और अब इन सब चीज़ों को हम बस सिर्फ एक स्टर होने तक मिलाएंगे। और अब मैं इसमें डालूंगी मसाले। मसाले हम बहुत हल्के ही यूज़ करेंगे। इसके लिए मैंने सिर्फ यूज़ की है वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, जितनी दाल है उसके हिसाब से नमक डाल दिया है। और अब इसे मिला करके हम छोड़ देंगे।
बस इसे इतना ही मिलाना है, हल्का सा बस मिला दिया। और अब मैं इसमें डाल दूँगी एक बड़ी कटोरी पानी का। पानी हमें दाल से लगभग डबल डालना है। और अब बस अब मैं इसका ढक्कन लगा दूँगी और ढक्कन लगा करके तीन सीटी आने तक इसे हम पकाएंगे। आंच को अभी तेज़ ही रखेंगे, जब सीटी आने लगेगी तो आंच को मीडियम कर देंगे। ये देखिए कुकर में हवा भरने लग गई है, सीटी एकदम आने को तैयार है। बस ये सीटी आई और इसी तरह से बस दो सीटियाँ और आ जाए और मैं बस गैस को बंद कर दूँगी। गैस देखिए, गैस की एकदम पूरी विसल निकल चुकी है कुकर में से। तो अब हम इसे खोलते हैं। देखिए पालक और दाल दोनों बहुत अच्छे से सीज चुके हैं। दाल को मैंने ज़्यादा नहीं गलाया है, बस हल्का खड़ा खड़ा ही रखा है। आप दाल का टेक्सचर देख सकते हैं, एकदम अलग से दाल दिख रही है। बस इस तरह का हमें इसमें टेक्सचर लाना है। तो अब हमारी ये दाल रेडी हो चुकी है। तो इसमें अभी हमें थोड़ा पानी और डालना है क्योंकि मुझे ये गाढ़ी लग रही है। तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूँगी ताकि इसकी कंसिस्टेंसी ठीक हो जाए और इसे गर्म करके एक उबाल आने तक इसे उबाल लेंगे, क्योंकि हमें कच्चा पानी नहीं अच्छा लगता दाल में। तो बस इसे एक उबाल आने तक उबाल लिया है और अब चढ़ाते हैं तड़का का पैन। इसके लिए हम एक तड़का तैयार करते हैं। तो इसके लिए पैन चढ़ा करके पैन गर्म हो गया तो इसमें मैंने डाल दिया एक चम्मच शुद्ध देसी घी। दाल में देसी घी की खुशबू बहुत अच्छी आती है। तो इस टाइम जब ये घी बहुत अच्छे से एकदम तेज़ गर्म हो जाएगा तो मैंने इसमें डाल दी दो लाल मिर्च सूखी हुई। सूखी लाल मिर्च डालने के बाद मैंने डाल दिया आधा चम्मच के लगभग जीरा। जब जीरा खूब अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें मैं डाल दूँगी एक बड़ा चम्मच लहसुन बारीक कटा हुआ। लहसुन का फ्लेवर दाल में बहुत ही अच्छा लगता है। palak dal जो ये बनी है, ये लहसुन के फ्लेवर से इतनी टेस्टी लगेगी ना, इसके आप होटलों में जो lasooni palak dal जिसे बोलते हैं वो ऐसा ही फ्लेवर आएगा। तो ये देखिए अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधे चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और अब ये तड़का मैं इसमें डाल दूँगी। लहसुन को मैंने बहुत अच्छे से पका लिया था, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक पकाया था। तो ये देखिए सारा तड़का मैं पैन से इसमें डाल दूँगी। तो अब आप देख सकते हैं ये दाल कितनी अच्छी लग रही है, देखने में कलर भी बहुत अच्छा आया है। आप जब इसे सर्व करें तो इसके ऊपर थोड़ी सी कसूरी मेथी या फिर धनिया पत्ता बुरक सकते हैं, लेकिन ये दाल ऐसे ही बहुत अच्छी लगती है, इसमें और कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। देखिए ये मैंने सर्विंग बाउल में दाल मैं डाल रही हूँ, आप देख सकते हैं ये कितनी अच्छी लग रही है, खाने में भी उतनी ही टेस्टी लगेगी। तो अगर आपको मेरी ऐसी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक एंड कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए और साथ में बेल आइकन दबाइए ताकि आपको नई नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। Thank.